हाय एवरीवन, आज हम बनाएँगे आलू बैंगन की सब्ज़ी। एक अलग अंदाज़, एक अलग तरीके की सब्ज़ी लेके आई हूँ। आपने पहले कभी नहीं खाई होगी। वैसे बैंगन की सब्ज़ी खाना बहुत ही कम लोग पसंद करते हैं, लेकिन ये आलू बैंगन की सब्ज़ी आपको बहुत ही पसंद आने वाली है और ये झटपट बन के तैयार भी हो जाते हैं। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। ये ढाई सौ ग्राम मैंने हरे वाले लंबे वाले बैंगन लिए हैं और इसको मैंने स्लाइस में कट कर लिया है। दो से तीन चम्मच मैंने रिफाइंड ऑयल डाला है। इसको अभी शैलो फ्राई करना है। आप चाहे कोई भी बैंगन ले सकते हो किसी भी साइज़ में, आप अपनी पसंद से कट कर लीजिए और इस तरह से शैलो फ्राई कर लीजिए। कलर चेंज होने तक हमने इसे फ्राई करना है। तो लगभग हमारे बैंगन फ्राई हो चुके हैं, ये देखिए इस तरह से। और आप कभी भी बैंगन फ्राई करते हैं तो इसे ढक्कन ढक के ना फ्राई करें, ये इसे गिजगिजे से हो जाएँगे और आपकी सब्ज़ी ख़राब हो जाएगी टेस्ट में। तो हमारे बैंगन फ्राई हो गए हैं और उसी ऑयल में हमने दो से तीन आलू लिए हैं, उसको स्लाइस में मैंने कट कर लिया है और अभी इस तरह से हमने शैलो फ्राई ही करना है। कलर चेंज होने तक इसे फ्राई होने देना है। तो हमारे आलू अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। अभी एक मसाला तैयार करेंगे हम। जो ये मसाला मैं तैयार कर रही हूँ, ये गांव में इस तरह से मसाला यूज़ करते हैं। तो आधी चम्मच मैंने हल्दी ली है, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच नमक, एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच रेड चिली पाउडर, एक चम्मच अमचूर पाउडर लिया है। सात से आठ चम्मच मैंने पानी लिया है और पाँच मिनट के लिए इसको भिगो के रखेंगे, सोक करके रखेंगे इस मसाले को। ये गांव में ट्रेडिशनल मेथड है सब्ज़ी बनाने की, इससे एक अच्छा सा टेक्सचर आता है, स्वाद एकदम सब्ज़ी का दुगना कर देता है मसाला। तो ये मैंने गांव में इस तरह से बनाते हुए देखा था, तो ये रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो आलू हमारे फ्राई हो चुके हैं अच्छे से। तो बस उसी ऑयल में, बचे हुए ऑयल में मैंने आधी चम्मच जीरा डाल दिया है और ये आलू बैंगन जो हमने शैलो फ्राई कर रखे थे उसको अच्छे से मिक्स कर देंगे अभी पैन में डाल के और थोड़ा सा स्टीम देंगे। अगर हमारे आलू नहीं पके होंगे तो थोड़े से अच्छे से पक जाएंगे, इसलिए मैंने थोड़ा सा स्टीम दे दिया है। अभी इस टाइम पे मैंने सात से आठ लहस-, लहसुन लिए हैं, उसको कूट लिया है, क्रश कर लिया है और दो से तीन मिनट हमने फ्राई होने देना। एक अच्छा सा, आ, स्वाद आ जाएगा लहसुन का इसमें। और बस ये भीगा हुआ मसाला अभी हमने डालना है। आप खुद ही आप ये जब मसाला मिक्स करेंगे तो देखना कितना अच्छा टेक्सचर आ जाएगा। ये देख लीजिए, एकदम मसालेदार हमारे आलू बैंगन लगेंगे। और आप ये बना के देखिए, रेसिपी पसंद आती है तो ज़रूर कम-, कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताइए। तो ये अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है, मसाले ने ऑयल छोड़ दिया है, ऑयल सेपरेट हो गया है। इसे गार्निशिंग के लिए मैंने धनिया पत्ता अभी डाल देना है। तो हमारी सब्ज़ी बनके रेडी हो गई है गाइस। आप इसे पराठे के साथ बिल्कुल एंजॉय कर सकते हैं इस टाइम पे। तो देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है और कितनी अच्छी सी लग रही है। पसंद आती है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। Thank you, bye bye.